विदारक है और आपकी तरफ से क्या निर्देश दिये गए हैं देखे घटना अत्यंत दुकत और हिर्दे विदारक है अप्राहन में तीन साड़े तीन बजे के अंदर ये पूरा घटना करम घटित होता हुआ बताया जाता है जन्पध हात्रस के सिकंद्रा राओ के अंदर एक पूरा हाथसा घटित हुआ है वहाँ पर अस्थानिय आयज़कों ने एक भोले बाबा का कोई आयुजन अस्थानिय गाओं में उनके द्वारा सत्संग के आयुजन के माध्यम से किये जाते रहे हैं और अस्थानिय भक्तकण उस कारिक्रम में भाग लेते हैं उस समय जब मंचिय कारिक्रम संपन्न हो चुका होता है तो बताते हैं कि जब सत्संग के प्रवचन करता वहां से मंच से उतर रहे थे तो उनकी तरफ अचानक भक्तों की भीड उन्हें चूने के लिए उधर जा रही थी और सिवादारों के दोरा रोकने पर यहादसा वहां पर गटित हुआ इस पूरे मामले की जाच के लिए हम लोगोंने एडिस्नल डी जी आगरा के ध्यक्सता में मंडला युक्तो अलीगड को सामिल करते हुए एक टीम बना करके उन्हें अविलंबर रिपोर्ट उपलब्द कराने के लिए कहा है गटना को देखते हुए प्रदेश के मुख्य सचिव और डीजीपी वहीं पर कैम्प कर रहे हैं प्रदेश सरकार के तीन मंत्री चौधरी लक्षिमी नार्यण जी से संदीप सिंग जी से असीम अरुन जी ये तीनों लोग वहाँ पर घटना स्थल पर ही कैम्प करके गायलों को उपचार आधी की बिवस्था में लगे हुए हैं आधरिय प्रदान मंत्री जी ने भी और आधरिय ग्रह मंत्री जी ने भी इस घटना पर अपना गहरा दुख ब्यक्त करते हुए सोक संतप्त परीजनों की परती अपनी संबेदना व्यक्त की है और भारत सरकार ने भी और राज्य सरकार ने भी मिर्तक के परीजन को 2-2 लाक रुपे की और गंभी रुप से घायल परिवारों की नागरिकों की इवली भी 55,000 रुपे की साहिता की गोशना की है राज्य सरकार इस पूरे घटना की तह में जाएगा यहाज़सा है या साजिस यहाभी हम इसकी तह में जाकर के इसको देखेंगे इस प्रकार की घटना पर पीडितों की प्रती संबेदना ब्यक्त करने की वज़ाए राजनीती करना यत्यन तो दुरभाग्यपूर्ण है और निंदनी अभी जो लोग इसके कुछ राजनीती दल इसके राजनीती भी कर रहे हैं इसको गलत बता रहे हैं आपको लगता है कि इस तरीके की घटना जब होती है तो राजनीती करने की वज़ाए देखे यह समय पीडितों की घाओं पर मलहम लगाने का है पीडितों की प्रती संबेदना का है सरकार इस मामले में पहले से संब्धन सील है और सरकार इस मामले की तह में जा करके साजिस करताओं को भी और इस घटना की जिम्मेदार जो हैं उनको भी उचित सजा देगे